नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel Cook With Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे aalu baingan ki sabji. इसको हमने बिना मसाले की बनाई है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अगर आप इसको किसी ओकेजन पर भी बनाते हैं तो भी ये किसी कोई कह नहीं सकता कि आपने इसको सिंपल तरीके से बनाया है। तो हमने एक आलू बैंगन को सबको काट के धुल के रख लिया है। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने देखिए कढ़ाई रखी है, उसमें हमने सरसों का तेल डाल दिया है। अब तेल हमारा गर्म हुआ तो हमने इसमें जीरा डाल दिया। जब हमारा जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। अब प्याज को हम थोड़ा सा भूनेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, लेकिन इसको आधा हम भून लेंगे। तो अभी देखिए प्याज हमारा भून चुका है। अब इसमें हमने एक चम्मच डाल दिया है हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो अदरक का भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ हरी मिर्च और लहसुन का ही पेस्ट डाला है। अब इसको थोड़ा सा इसको भी हम भून लेंगे ताकि लहसुन का थोड़ा कच्चापन निकल जाए। उसके बाद हमने तेल में ही डाल दिया थोड़ी सी हल्दी ताकि हमारी सब्जी का कलर बहुत अच्छा सा आए। अब इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें बैंगन डाल देंगे। पहले हम आलू नहीं डालेंगे, सिर्फ बैंगन डालेंगे और उसको हम थोड़ा सा भूनेंगे। फ्लेम हमने मीडियम रखा है, कहीं फ्लेम हमने कम नहीं किया है, क्योंकि अगर हम फ्लेम कम करेंगे तो ये सब्जी पानी छोड़ता है और अगर ये पानी छोड़ेगा तो ये अच्छे से भुनेगा नहीं, इसलिए फ्लेम हमने तेज़ ही रखा है, बहुत ज़्यादा कम नहीं किया है, मीडियम में ही रखा है। और इसी तरह से अभी हम इसको चलाते हुए भूनेंगे थोड़ा सा। जब ये थोड़ा सा भून जाएगा तब हम इसमें आलू डाल देंगे, क्योंकि आलू को भी हमको साथ-साथ भूनते चलना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं आलू, जो हमने आलू को काट के धुल के रखा था। हमने लाल वाला आलू लिया है, आप अपने पसंद की कोई भी आलू ले सकते हैं, लेकिन एक आलू आता है जो थोड़ा सा फूट जाता है अगर आप इस तरह से बनाएं, उसकी इस तरह की सूखी सब्जी नहीं बनती है। तो आप कोशिश करें कि अच्छे क्वालिटी का आलू लें। अब इसमें हमने देखिए नमक डाल दिया है और फ्लेम हमने बिल्कुल भी कम नहीं किया है कहीं भी। अब इसको नमक को डालने के बाद हम इसी तरह से इसको ढक के दो-दो मिनट पे चलाते रहेंगे और अच्छी तरह से भूनते रहेंगे। कहीं से भी सब्जी हमारी उबलने जैसी नहीं होनी चाहिए, इसको अच्छे से भूनना है। तो इसको आप बराबर से चलाते रहें और इसी तरह से भूनने रहें। अब हमने इसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल दी है। अगर आप लाल मिर्ची नहीं खाना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। हमारे यहाँ थोड़ा सा चटक खाया जाता है, इसलिए हमने लाल मिर्ची का उपयोग किया है। अब जब ये अच्छी तरह से भुन गया है हमारा आलू और करीब 80% तक ये पक गया है, तब हमने इसमें टमाटर डाल दिया है। अब टमाटर को भी हम 2-3 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इसको हम चलाते रहेंगे बीच-बीच में। तो अभी देखिए हम इसको चला दे रहे हैं बीच में और लगभग हमारी ये सब्जी रेडी हो चुकी है। हमने इसमें कोई मसाला यूज़ नहीं किया है। यकीन मानिए ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। थोड़ी देर इसको हम और ढक के छोड़ देते हैं 2 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और सब्जी हमारी एकदम बिल्कुल रेडी हो चुकी है।
तो इसमें डाल देते हैं हरा धनिया, उसके बाद हम इसको उतार लेते हैं। आप इसको चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं, पूड़ी पराठा के भी साथ खा सकते हैं, जैसे मर्जी हो। बहुत ही चटक और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। तो है ना बहुत ही सिंपल और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे इसी तरह के एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।